तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे probationary officer यानी कि पीओ की वैकेंसी के बारे में। आप देख सकते हैं opening date for online registration of application and payment of fees एक जनवरी से आप आवेदन कर सकते हैं, यानी कि आवेदन शुरू हो चुके हैं। और लास्ट डेट है 28 जनवरी सन 2024 शाम के 4 बजे तक। ऑनलाइन टेस्ट कब होगा? फरवरी में टेंटेटिव है 2024 में आपका हो सकता है। नंबर ऑफ वैकेंसीज है 30। तो इस वीडियो में आपको सारी जानकारी दी जाएगी, तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। आपकी सैलरी कितनी रहेगी, pay scale and emoluments. The candidates will be on probation for a period of two years, तो दो साल आप ट्रेनिंग पर रहेंगे, जिसे कहते हैं probation. They will be rotated in different branches during their probation period. During probation a consolidated pay of rupees अट्ठाईस हजार will be given. After satisfactory completion of probation period they will be fixed in the regular scale given below. तो पहले दो साल आपको पर मंथ अट्ठाईस हजार रुपये दिए जाएंगे, उसके बाद आपको सरकारी स्केल पर रख लिया जाएगा। वो रहेगी आपकी बीस हज़ार तीन सौ तीस स्टार्टिंग में बेसिक पे रहेगी। फिर एक साल बाद आपकी इंक्रीमेंट लगेगा 660, फिर आपकी हो जाएगी तेईस छः सौ तीस plus D A, H R A, other allowances, medical allowance, T A, D A, जो भी अलाउंसेज आपको दिए जाते हैं वो दिए जाएंगे। फिर अगले साल 770, उससे अगले साल आठ सौ पचानवे, उससे अगले साल एक हज़ार चालीस, ऐसे आपकी इंक्रीमेंट होती रहेगी। और स्टार्टिंग में जब आपकी ज्वाइनिंग होगी the total initial emolument will be around thirty eight thousand per month. During the probation period they will be undergo they will undergo training during which test will be conducted. On satisfactory performance in such test and basis and basing on the reports reports of their higher officers they will be considered for confirmation. तो प्रोबेशन पीरियड के दौरान भी आपका एग्जाम होगा और आपके जो ऑफिसर हैं जिसके नीचे आप काम करेंगे उनकी जो एटीआर आपको देंगे, वो जो आपकी परफॉर्मेंस रिपोर्ट देंगे उसके आधार पर आपको कंफर्म कर लिया जाएगा। Eligibility criteria, the candidate must be first class graduate, यानी कि 60% कम से कम आपके मार्क्स आए हों ग्रेजुएशन में, in regular stream from recognise university, किसी भी विधि द्वारा या फिर जिसे कहते हैं हम मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपने रेगुलर ग्रेजुएट की हो फर्स्ट क्लास में। Candidate should have proficiency in speaking, writing and reading English and Telugu languages. Computer knowledge is required. तो आपको अंग्रेजी आनी चाहिए, तेलुगु तेलुगु लैंग्वेज आनी चाहिए, कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। मिनिमम एज आपकी 20, अधिकतम 33 साल होनी चाहिए 31 दिसंबर सन 2023 को। और यानी कि शुड हैव बॉर्न बिटवीन, यानी कि 1 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे को जन्म हुआ हो या फिर उसके बाद 31 दिसंबर 2003 तक हुआ हो। तो 1 जनवरी उन्नीस सौ इक्यानवे से लेकर 31 दिसंबर 2003 इसके बीच में या फिर इन दोनों डेट में भी अगर आपका जन्म हुआ है तो आप अप्लाई कर पाएंगे। Staff working in the Visakhapatnam Cooperative Bank Limited can also apply if they are otherwise eligible. तो आप पहले से अगर काम कर रहे हैं the Visakhapatnam cooperative bank में तो आप अप्लाई कर पाएंगे। प्रपोज्ड एप्लीकेशन फ़ी एक हज़ार रुपये आपके आवेदन फीस रहेगी।
बैंक ट्रांजेक्शन अगर लगती है तो वो भी आपसे ली जाएगी। प्रपोज सिलेक्शन प्रोसीजर, सिलेक्शन कैसे होगा आपका? The selection of probation probationary officers यानी कि PO will be done through a three phase manner. तो थ्री टायर बेसिस आपका एग्जामिनेशन होगा, तीन फेजेस में, थ्री स्टेप्स में। The selection of the candidate shall be made on the basis of online test examination, तो आपका ऑनलाइन एग्जाम होगा, प्री, मेंस और interview. The online exam will be conducted in English. All the eligible candidate who apply with the requisite fee and whose application are received in time will be called for an interview, नहीं ऑनलाइन टेस्ट। तो जिसने भी अपना फॉर्म फिल कर दिया है, एलिजिबल है और एप्लीकेशन की फीस जमा करवा दी है, उनका ऑनलाइन टेस्ट होगा। फेज वन में प्री में सौ मार्क्स का होगा, फेज टू में मेंस में ढाई सौ मार्क्स का और फेज थ्री इंटरव्यू पचास मार्क्स का। इस तरह से हो गए आपके total four hundred marks. There shall be negative marking for wrong answers, तो इस इंपॉर्टेंट पॉइंट को नोट कर लें, अगर आप गलत उत्तर देते हैं तो नेगेटिव मार्किंग करी जाएगी। फर्स्ट फेज में यानी कि प्री एग्जाम में हंड्रेड मार्क्स का आपका क्या कैसे होगा टेस्ट, तीन सेक्शंस में डिवाइड होगा। ऑब्जेक्टिव टाइप यानी कि एमसीक्यू टाइप होगा, general English, quantitative aptitude, reasoning ability, computer aptitude and general banking. Number of questions आप देख सकते हैं, टोटल हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के। इंग्लिश में आपका एग्जाम होगा, पहले इन्होंने बता दिया है। डेढ़ घंटे का आपको समय दिया जाएगा, थर्टी मिनट्स ईच सेक्शन के लिए। सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा मेंस एग्जामिनेशन के लिए? Merit list will be drawn on the basis of the aggregate marks secured in the scored in the pre examination. There will be no selection sectional cut off. तो सेक्शनल कट ऑफ नहीं है, ये इंपॉर्टेंट बात है कि आउट ऑफ हंड्रेड ही आपकी जो है प्री में शॉर्ट लिस्टिंग की जाएगी। Candidate numbering 10 times approx the number of vacancies will be shortlisted for mains examination from the top of above merit list. तो 10 गुना कैंडिडेट मेंस के लिए बुलाए जाएंगे। सेकंड फेज जिसमें मेंस एग्जामिनेशन कैसे हो, दो सौ मार्क्स का ऑब्जेक्टिव टेस्ट और 50 मार्क्स का आपका डिस्क्रिप्टिव टेस्ट लिया जाएगा। The descriptive test will be administered immediately after conclusion of the objective test. तो एक ही दिन लिया जाएगा, जैसे ही आपका 200 मार्क्स ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा उसके बाद आपका डिस्क्रिप्टिव होगा। ऑब्जेक्टिव टेस्ट में कैसे होगा? The duration of objective test is three hours and it at it and it consists of and it consist of four sections of total 200 marks. तो चार सेक्शन होंगे, जनरल एनालिसिस, रीजनिंग और general economy, banking awareness. Number of questions 5, maximum marks 200, ढाई घंटे का आपको समय दिया जाएगा। इस सेक्शन आप देख सकते हैं 35, 40, 40, 35 मिनट्स। 50 मार्क्स का आपका डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा इंग्लिश का, जिसमें आपसे letter writing, essay and précis writing पूछी जाएगी। तीन क्वेश्चंस होंगे, लेटर राइटिंग का एक, एसे का एक और एक प्रेसी राइटिंग का। 50 मार्क्स का होगा, आधे घंटे का आपको समय दिया जाएगा। Each question will have 5 alternative except descriptive. तो पांच ऑप्शन होंगे हर एक एमसीक्यू के।
Descriptive question contains essay writing, ये मैं आपको बता चुका हूँ। Other detailed information regarding the online test examination will be given in an information handout which will be made available for the candidate to download along with the call letter. तो ऑनलाइन टेस्ट आपको कैसे देना होगा, कैसे आपको सर्कल भरने हैं कंप्यूटर पर, वो सारी जानकारी आपको एक हैंडआउट के फॉर्म में जब आपका एडमिट कार्ड जारी किए जाएंगे तो उस वक्त आपको दे दिए जाएंगे। पेनल्टी फॉर रॉन्ग आंसर मैंने आपको कहा कि नेगेटिव मार्किंग है तो वन फोर्थ मार्क्स आपके डिडक्ट कर लिए जाएंगे। If a question is left blank, no answer is marked by the candidate, there will be no penalty for that answer, that question. तो अगर आपने आंसर ही नहीं दिया तो फिर कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। अब बात करते हैं थर्ड फेज की, जिसमें आप, आपका इंटरव्यू लिया जाएगा 50 मार्क्स का। और process for arriving score, scores कैसे लिए जाएंगे? The score of online examination are obtained by obta-, uh, adopting the following procedure. Number of questions answered correctly by candidate in each objective test is considered for arriving at the corrected score after applying penalty for wrong answer. वही सिंपल सी बात है कि जितने आपने सही उत्तर दिए हैं उसमें से नेगेटिव मार्किंग माइनस करके नेट आपका स्कोर निकाल लिया जाएगा। The corrected score so obtained by candidate are made equivalent to take care of the minor differences in difficulty level, यानी कि नॉर्मलाइजेशन किया जाएगा अलग-अलग शिफ्ट में in each of the objective test held in different session to arrive at the equated score. Scores obtained by candidate on any test are equated to the base form by considering the distribution of marks of all the forms. Test wise score and score on total is reported with decimal point up to 2 digit. तो 2 डिजिट तक डेसिमल पॉइंट कंसीडर्ड किए जाएंगे। Cut off will be applied for mains examination in 2 stages, on scores in individual test, on total score. तो कट ऑफ मेंस में दो तरीके से निकाली जाएगी, इंडिविजुअल टेस्ट से और टोटल स्कोर पर। For those candidate who get minimum cut off score or more in each paper, total aggregate score of all 4 paper will be arrived. Basing on these aggregate score of all 4 paper, candidate will be called. तो एक पोस्ट के लिए 4 कैंडिडेट इंटरव्यू के लिए बुलाए जाएंगे। Depending upon the number of vacancies, only those candidate who rank sufficiently high in the written test will be called for interview. The detailed information V C B L dot in पर आप जाकर देख सकते हैं। ऑनलाइन टेस्ट फरवरी 2024 में होगा, जैसा इन्होंने ऊपर बताया था। द एग्जैक्ट डेट आपको बाद में वेबसाइट के माध्यम से बता दी जाएगी। सेंटर प्री मेंस के कहां पर होंगे आप देख सकते हैं। The examination will be conducted online. No request for change of center. The bank reserve the right to cancel any of the examination center. तो आपको पता है ये, अ, वैकेंसी कहां पर निकली है, विस-, विखा-, vishakhapatnam cooperative Bank limited. आपने थंबनेल, आपने जो है ऊपर हेडिंग में देख ही लिया होगा। The bank also reserve the right to allot the candidate to any center other than the one he she opted for. अगर आपने कोई सेंटर भरा है और वो आपको ना मिला तो आप कोई क्वेरी नहीं उठा सकते हैं। कोविड गाइडलाइंस का आपको पालन करना होगा। Choice of centre for exercise by the candidate will be final. तो आप ध्यान से भरें, मोबाइल फ़ोन कैलकुलेटर अलाउड नहीं है।
If sufficient number of candidate do not does not opt for particular center, the bank reserve the right to allot any other adjacent center to those candidate. How to apply, आपको ऑनलाइन आवेदन करना है वेबसाइट पर जाकर, एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन, पेमेंट फीस करनी है, डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं और जो इन्होंने साइज बताया है, सिग्नेचर ब्लैंक इंक में होना चाहिए, four, four point five centimetre into three point five centimetre, taken with date not later, not later than six months. Photograph पर आपकी डेट भी होनी चाहिए, छः महीने से पुरानी नहीं होनी चाहिए, सिग्नेचर कैपिटल लेटर में नहीं होने चाहिए। ये सारी बातों का आप ध्यान रखें। Left thumb impression should be properly scanned and not smudged. और the text for the hand written declaration hand, hand written writing में होना चाहिए, टाइप नहीं होना चाहिए। वैलिड ईमेल, ईमेल आईडी होनी चाहिए, मोबाइल नंबर होना चाहिए। तो V C B L dot in पर जाएंगे, कैरियर सेक्शन पे जाएंगे तो वहाँ आपको न्यू रजिस्ट्रेशन करना है और जो भी डॉक्यूमेंट्स में आपके नाम दिए गए हैं, फादर नेम, मदर नेम, जितने मार्क्स हैं प्रॉपरली आप भरें। उसके बाद फीस पे करनी है, हज़ार रुपये मैंने आपको बताया था, ऑनलाइन माध्यम से पेमेंट करनी है, debit card, credit card, internet banking, I M P S, cash cards, mobile wallet, किस, किसी भी माध्यम से आप पेमेंट कर सकते हैं। Candidates are required to take a printout of the receipt and online application form. Please note that if the same can't be generated, online transaction may not have been successful. तो अगर आपके रिसिप्ट जनरेट नहीं हुए तो हो सकता है कि आपकी पेमेंट ही ना हुई हो, तो आप जरूर चेक कर लें। The, there is a facility to print application form containing fee detail after payment of fees. Guidelines for scanning, तो स्कैनिंग आप ढंग से करें। फोटोग्राफ जो भी साइज इन्होंने बताया वो होना चाहिए। डॉक्यूमेंट्स अच्छे से अपलोडेड हों लेजिबल मैनर, मैनर में, ताकि वो सही से दिखाई दे सकें, और जितनी साइज इन्होंने बताई है डॉक्यूमेंट की वही रखें। Set colour to true colour, scan document कैसे स्कैन करना, set the scanner resolution to a minimum of 200 D P I dots per inch. Set colour to true colour, colour जो है ट्रू कलर में सेट होना चाहिए। File size as specified above, जो यहाँ पर साइज इन्होंने ऊपर बता रखे हैं 50 से 100 किलोबाइट या जो भी किलोबाइट के इन्होंने बता रखे हैं वो उसी ऑप्शन में उसी साइज में होने चाहिए। और भी यहाँ पर जो डिटेल्स दी गई हैं आप जरूर पढ़ लें। Guidelines for person with disability using a scribe, guideline for candidate with locomotor disability. Test का रिजल्ट आपको वेबसाइट के माध्यम से बता दिया जाएगा V C B L dot in. और उसके बाद है appointment. Candidate selected for current vacancy shall be taken into service in the order of merit as per the requirement. The candidate upon selection has to execute a contract bond for a minimum period of 3 years. तो 3 साल का आपको vishakhapatnam cooperative Bank के साथ कॉन्ट्रैक्ट करना होगा सर्विस का। Special instruction and identity verification, तो आपके पास वैलिड जो है गवर्नमेंट के डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। Ration card and learners licence, driving licence is not valid ID proof, इस बात का आप ध्यान रखें कि राशन कार्ड और ड्राइविंग लाइसेंस वैलिड नहीं है। The reporting time mention on the call letter is prior to the start time of the test, तो ये तो आपको वहाँ पर भी कॉल लेटर पे भी मिल जाएगी ये सब बातें। जनरल इंस्ट्रक्शंस आप जरूर फॉलो कर लें।
और उसके बाद है action against candidate found guilty, कोई भी आप अनफेयर मीन्स का इस्तेमाल ना करें। डाउनलोड ऑफ कॉल लेटर तो आपको बाद में बता दिया जाएगा। वेबसाइट को रेगुलरली विजिट करते रहें। अगर आपको कोई दिक्कत आती है टेक्नोलॉजी रिलेटेड तो वहाँ पर भी फ़ोन नंबर दिया गया है। कोई अगर आपका जनरल इशू है उसके लिए भी फ़ोन नंबर दिया गया है और ईमेल भी दिया गया है, इस पर भी आप संपर्क कर सकते हैं। एनेक्सर यहाँ पर है certificate for person with specified disability, annexure two letter of undertaking by the person with specified disability. तो सारी जानकारी मैंने दे दी है आपको। अगर आप एलिजिबल हैं, इच्छुक हैं तो ज़रूर अप्लाई करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और भी कैंडिडेट तक इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए। और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें क्योंकि यहाँ पर पूरे भारतवर्ष में इंडिया में जितनी भी जॉब वैकेंसीज निकलती हैं उसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दी जाती है।